Good morning guys, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब सही होंगे, स्वस्थ होंगे। और भाई सबसे पहले हैप्पी रिपब्लिक डे। तो गाइस ये रही मेरी चाय, तो इस चाय को ख़त्म करता हूँ और फिर मैं ऑफिस निकलता हूँ।
जब Sumeet ऑफिस जाते हैं तो आप देख रहे होंगे कि क्या करके जाते हैं, कैसा हाल करके जाते हैं। कपड़े इधर के उधर कहाँ कहाँ रख रखे हैं। अब इनको मैं ठीक करती हूँ, इनको अपनी जगह पे रखती हूँ। तो अब ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। आज का लंच बिल्कुल ही सिंपल है मेरा। मैंने बनाई है मेरे लिए खिचड़ी, क्योंकि मेरा बिल्कुल भी खाने का मन नहीं कर रहा था, तो सोचा कि अपने लिए खिचड़ी ही बना लेती हूँ। जब Sumeet आएंगे तो Sumeet के लिए कुछ अच्छा सा बनाया जाएगा। और साथ में ही मैं ले रही हूँ अपने लिए मैंगो लस्सी। खिचड़ी इसलिए खा रही हूँ क्योंकि रात का डिनर मैं शायद पूरी आलू बनाऊँ, वो हैवी हो जाएगा, इसलिए मैं अपना लंच ही हल्का कर रही हूँ। तो Sumeet भी ऑफिस से आने वाले हैं, तो मैं आज चाय के साथ ढोकला बना रही हूँ। तो ये मैंने रख दिया अपना ढोकला और यहाँ से कर दिया गैस ऑन। बस Sumeet आते आने वाले ही हैं, इतने बन के रेडी भी हो जाएगा।
तो गाइस आज मैं ऑफिस से थोड़ा टाइम नहीं निकल गया हूँ। अभी भी आप देख सकते हो थोड़ी बहुत सनलाइट है, हालांकि जो विजिबिलिटी है भाई वो इतनी अच्छी नहीं है। देखो गाड़ी पे एकदम ये आइस की एकदम थिन लेयर जो है वो पूरी जम गई है। अब भाई इसको हटाने में लग जाएंगे मेरे को कम से कम दस पंद्रह मिनट, गाड़ी को हीट करना पड़ेगा अंदर से। और भाई ये जैसे लग रहा होगा कि ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, बट असल में ये आइस है। और देखो जरा इसको मैं ऐसे करूँगा तो देख रहे हो आप ये आइस के जो फ्लेक्स हैं, स्नो के जो फ्लेक्स हैं सॉरी। तो भाई सर्दियों में एक बहुत बड़ा ये टास्क है गाड़ी को डीफ्रॉस्ट या डीफॉग करना हर समय। और भाई बाहर बहुत ठंड है तो इसलिए मैं गाड़ी के अंदर आके बैठ गया, मस्त हीटर चल रहा है। देखो ये इस तरीके से रहता है, तो ये स्टैंड हाइसों का सिंपल है, गाड़ी अंदर से गर्म हो रही है बिना इग्निशन ऑन करे। और ये देखो सामने धीरे धीरे जो भी आइस है वो अब मेल्ट होती जा रही है। तो एक बार वाइपर मार के देखता हूँ कि पहले ऑन कर लेते हैं गाड़ी
Jake Lloyd für Star Wars Episode I.
और एक बार वाइपर मार के देखते हैं कुछ होता है क्या। हाँ हाँ या एकदम क्लियर। तो भाई अब अपन चले घर की तरफ। अब मैं घर आ गया हूँ, तो जैसे मैंने बताया था विजिबिलिटी इतनी अच्छी नहीं थी, तो भाई बहुत ज़्यादा ट्रैफिक था, मतलब नाइन्टी की स्पीड लिमिट थी और गाड़ी पचास पे भी नहीं चल रही थी। तो एनीवे घर आ गए, ठंड वापस से बढ़ने लगी है। और भाई आज ना ईशा ने मस्त ये ढोकले बनाए हैं, तो भाई इन ढोकलों का भी अब मज़ा लिया जाए। आज छब्बीस जनवरी पे ईशा ने एकदम खाने में तो मस्त माहौल कर रखा है, आते साथ ही ढोकले मिले खाने को। और अब मैं आपको दिखाता हूँ ईशा क्या बना रही है। ईशा बना रही है पूरियाँ और इसके साथ यहाँ इसमें है आलू की सब्जी। सूखी आलू की सब्जी है कि तरी वाली है?
तरी वाली।
तरी वाली।
तो ये तुम स्पेशल रिपब्लिक डे के लिए उस पर बना रही हो कि ऐसे ही?
रिपब्लिक डे के लिए।
रिपब्लिक डे के लिए। तो ईशा तुमने आज रिपब्लिक डे की परेड देखी यूट्यूब पे?
नहीं, तुम्हारा वेट कर रही थी कि मुझे लगा कि हम साथ में देखेंगे खाते वक्त।
अरे वाह बढ़िया, मैंने भी देखी, पर देखते हैं फिर।
हम्म।
तो गाइज यार जो लोग इंडिया में हैं उनके तो मज़े हैं, एक तो आज की छुट्टी मिली होगी, ऊपर से सुबह उठ के आराम से परेड देखो। यहाँ पर तो भाई कोई छुट्टी उट्टी थी नहीं, ऑफिस गए सुबह सुबह ठंड में वो भी। पर अब खाना खाने के बाद हम लोग ये परेड यूट्यूब पे देखने वाले हैं।
दोस्तों हमारा खाना बनके एकदम रेडी हो चुका है। ये पूरियाँ, ये आलू टमाटर की सब्जी और ये रायता और साथ में अचार भी है। और ये रही बहुत सारी पूरियाँ और ये रहे हमारे फूल जो अब भी महक रहे हैं। और साथ में चल रहा है टीवी रिपब्लिक डे की परेड। और ये रहे हमारे Sumeet.
यूट्यूब पे यार ये हमने लगा ली है, किसी चैनल ने डाली हुई थी, तो दो तीन घंटे की परेड है, तो अभी इसे खाते वक्त इसे एंजॉय करते हैं। और अब आपको एक मजेदार चीज दिखाता हूँ भाई, इतनी ठंड पड़ रही है, इन्होंने यहाँ पर ये इंडक्शन ऑन कर रखा है और इस इंडक्शन पे ईशा तब से हाथ सेकने में लगी हुई है।
तो ठंडी इतनी हो रखी है, क्या करें।
तो भाई रूम में जो हीटर्स है उनको चला लो, फ्लोर हीटिंग की चला लो।
मुझे साथ में टीवी भी देखना है, तो यहाँ पे थोड़ा गर्म होंगी, फिर टीवी देखूँगी, फिर जहाँ वहाँ पे ठंड लगेगी तो फिर वापस यहाँ पे गर्म होंगी, फिर बैठ जाऊँगी। तो मेरा ऐसा
तो भाई ईशा यही करती है, पिछले दो तीन दिन से मैं देख रहा हूँ, टीवी देखेगी फिर यहाँ आएगी, थोड़ी देर हाथ सेकेगी, पाँच छः मिनट फिर वापस। इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ पे कितनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है। गाइस रिपब्लिक डे की जो परेड थी हमने पूरी देख ली है, ऑलमोस्ट तीन घंटे का वीडियो था, लेकिन बड़ा शानदार था, मज़ेदार था। अलग अलग प्रदेशों की झांकियाँ थी, उसके बाद जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनकी तरह उनकी झांकियाँ थी, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग था, बहुत मज़ा आया। अभी यार रात के ना सवा ग्यारह बज गए हैं और इस व्लॉग को अब यहीं ख़त्म करते हैं। लेकिन व्लॉग ख़त्म करने से पहले मैं आप लोगों के साथ कुछ इन्फॉर्मेशन या अपना एक ओपिनियन शेयर करना चाहता हूं। तो आज का जो दिन है यार वो बहुत ऐतिहासिक है, क्योंकि भाई आज के दिन जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा वो लागू हुआ था, जिसमें ये बताया गया था कि जो इंडियन सिटीजन है, भारत के जो नागरिक हैं, वो अपना जीवन किस तरीके से जिएंगे, उनके क्या-क्या अधिकार होंगे। और भाई अगर मैं अपना मतलब GERMANY में मुझे अब नौ साल से ज़्यादा हो गए हैं, मोर देन नाइन ईयर्स, तो अपने इस एक्सपीरियंस में से अगर कोई एक बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, यहाँ के जो लोग हैं वो अपने राइट्स को लेके बहुत ज़्यादा अवेयर हैं और अपने कॉन्स्टिट्यूशन को लेके भी उतना अवेयर हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया में हम लोग उतना अवेयर नहीं है कि यार हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। ऑफकोर्स हमें अपने बेसिक राइट, अपने फंडामेंटल राइट्स पता है, लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, हमारे और दूसरे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स क्या हैं, ये हमें नहीं पता। और ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितना ज़्यादा हम लोग अवेयर होंगे उतना ही हम अपने देश के प्रोग्रेस में उसे सपोर्ट कर सकते हैं और अपने आप को हम उतना बचा सकते हैं किसी भी फॉल्स प्रोपेगेंडा से। तो इस व्लॉग को हम इस दृढ़ निश्चय के साथ आज बंद करते हैं कि हम सभी लोग अपने कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे, उसका बेसिक स्ट्रक्चर जानेंगे और हमें पता होना चाहिए। पता होने का मतलब ये नहीं है कि हमें रटा होना चाहिए, बस एक अवेयरनेस होनी चाहिए ताकि कल को कोई हमें बेवकूफ़ ना बना सके। तो इसी के साथ इस व्लॉग को अब बंद करते हैं। आप लोग स्वस्थ रहो, मस्त रहो और मिलते हैं कल के व्लॉग में। जय हिंद।